हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा द indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए बहुत ही इजी और बहुत ही यूनिक ब्रेकफास्ट रेसिपी लेके आए हैं। बनाने में बहुत ही आसान है और ये रेसिपी आज हम बनाएँगे ब्रेड से। आपने अधिकतर देखा होगा कि जब हम ब्रेड का पैकेट खोलते हैं तो लास्ट में चार पाँच ब्रेड बची जाती हैं। तो आज हम बची हुई ब्रेड से आपके लिए बहुत ही शानदार ब्रेकफास्ट रेसिपी लेकर के आए हैं। आइए फ्रेंड्स, ब्रेकफास्ट बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, मेरे पास में चार पाँच ब्रेड बची हुई हैं। सबसे पहले हम ब्रेड को सेक लेंगे। सबसे पहले हम तवे पर घी लगा लेंगे। अगर आप बटर लगाना चाहते हैं तो बटर भी लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरह से हमने घी लगा लिया है। सबसे पहले हम ब्रेड को सेक लेंगे। इसी तरह से सभी ब्रेड को हम सेक लेंगे। हमने सभी ब्रेड्स को सेक लिया है। अब हम सबसे पहले ब्रेड के पीस कर लेंगे। आप जैसा चाहें उस शेप में पीस कट कर सकते हैं और जितने बड़े पीस चाहें उस हिसाब से आप पीस कट कर सकते हैं। हमने सभी ब्रेड के पीसेस कट कर लिए हैं। आइए फटाफट से हम masala bread तैयार कर लेते हैं। हमने लिया है एक पैन और पैन में हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल। ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच राई के दाने, एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा और राई बहुत अच्छी तरह से पक चुके हैं। हमने यहाँ पे लिया है एक मीडियम साइज का प्याज जो हमने एकदम बारीक कट करके रखा है। इसको भी हम पैन में डाल देंगे और बहुत अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। एक चम्मच हमने लिया है ginger garlic paste. Ginger garlic paste को भी हम ऑयल में डाल देंगे और बहुत ही अच्छी तरह से प्याज के साथ में फ्राई कर लेंगे। बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही इजी ब्रेकफास्ट रेसिपी है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि सभी सामान हमारे पास घर में हर समय अवेलेबल होता है, तो जब मन करे जब हम इस ब्रेकफास्ट रेसिपी को बना सकते हैं। देखिए प्याज भी भुन चुका है। अब हम डाल देंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। प्याज के साथ में हरी मिर्च भी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हमने लिया है एक बड़े साइज का टमाटर बारीक कट किया हुआ। टमाटर को भी हम प्याज लहसुन के साथ में बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे।
Masala bread बनाने जा रहे हैं। आपके पास में और भी सब्ज़ियाँ अवेलेबल हैं तो आप वो डाल सकते हैं, जैसे पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, कॉर्न या जो भी आपकी पसंद की सब्ज़ियाँ हो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। देखिए प्याज और टमाटर बहुत अच्छी तरह से भुन चुके हैं। आइए मसाले डालने स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डाल देंगे छोटा आधा चम्मच हल्दी पाउडर। जितना स्पाइसी आप पसंद करते हैं उस हिसाब से आप लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए। मैंने यहाँ पे डाल दिया है एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच हरा धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। छोटा आधा चम्मच चाट मसाला। साथ ही हम डाल देंगे लगभग एक चम्मच के आसपास टमाटो केचप। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लगभग दो मिनट तक भुनने देंगे। Masala bread बनाने जा रहे हैं। Masala bread तो स्पाइसी ही अच्छी लगती है, तो आप अपने हिसाब से मसाले को टेस्ट कर सकते हैं और इस समय आप मसाले और भी ऐड कर सकते हैं। देखिए masala bread के लिए मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है। थोड़ा सा हम डाल देंगे धनिया पत्ती, हमने कट करके रखा है। अब हम डाल देंगे लगभग तीन से चार चम्मच पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। पानी डालने से क्या हुआ कि जो हमारी प्यूरी है, ग्रेवी है, ये बहुत अच्छे से तैयार हो चुकी है। देखिए masala bread के लिए मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है। कितना स्पाइसी और कितना बढ़िया लग रहा है। अब हमने जो ब्रेड के पीसेस कट करके रखे हैं वो हम पैन में डाल देंगे। सभी ब्रेड के पीसेस को हमने पैन में डाल दिया है। ब्रेड को मसाले में बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए कितनी झटपट से बनने वाली रेसिपी है, कितनी आसानी से बन जाती है। आप चाहें तो बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं। Masala bread जितनी बनाने में आसान है उतनी खाने में टेस्टी भी है। देखिए ब्रेड मसाले में बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अब हम डाल देंगे थोड़ा सा टेस्ट के लिए नींबू। नींबू ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हम ऑलरेडी टमाटर डाल चुके हैं। मैंने यहाँ पे चार पांच ड्रॉप नींबू की डाल दी हैं। अगर आप ज़्यादा खट्टा पसंद करते हैं तो और डाल सकते हैं। नींबू को भी हम ब्रेड के साथ मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स कितनी आसानी से हमने masala bread बना के तैयार कर ली है। आइए गर्मा गर्म masala bread सर्व कर देते हैं। देखिए फ्रेंड्स गर्मा गर्म masala bread हमने सर्व भी कर दी है। अगर आप पसंद करते हैं तो ऊपर से भी थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल लें। ये देखिए हमने कट करी हुई धनिया पत्ती डाल दी है। देखिए फ्रेंड्स masala bread कितनी बढ़िया और कितनी टेस्टी लग रही है। तो आप masala bread recipe को बनाएं, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.